हेलो एवरीवन, जय हिंद। सो, आज आप सभी का स्वागत है A-One Shiksha पे। So today we will learn about was and were. What was the use of was and were. हम was were का इस्तेमाल कहाँ करते हैं। तो आज का हमारा कॉन्सेप्ट है was were पढ़ना कि was were हम यूज़ करते हैं तो कहाँ करते हैं। सो लेट्स स्टार्ट। सो आप देख सकते हो यहाँ पे identification, first word is identification. तो आइडेंटिफिकेशन का मतलब क्या होता है, अगर लास्ट में कभी भी अगर आप था है, था है, थी है और थे है, अगर आप ये वर्ड कहीं भी देखते हो, ये अक्षर कहीं भी देखते हो, तो आप समझ जाना कि वो कौन से कॉन्सेप्ट की बात हो रही है, was and were की बात हो रही है। सो, हम आगे बढ़ते हैं कि हम was were कहाँ इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि बहुत से लोगों का डाउट होता है कि was का इस्तेमाल कहाँ करें, were का इस्तेमाल कहाँ करें। सो, ये बहुत ईजी कॉन्सेप्ट है जिस पे बस थोड़ा सा फोकस करने की ज़रूरत है। देखते हैं कहाँ होता है। ओके, सो जब हम पर्सन की बात करते हैं तो सब कंफ्यूज होते हैं कि पर्सन होता क्या है। तो थ्री टाइप्स के पर्सन्स होते हैं। सो लेट्स स्टार्ट कि थ्री टाइप्स के कौन से पर्सन्स होते हैं। ठीक है, अगर पर्सन की बात करें तो फर्स्ट पर्सन कौन होते हैं? फर्स्ट पर्सन हम होते हैं, जैसे आई, यहाँ पे आप देख सकते हो आई, आई कौन होता है? हम खुद होते हैं। ठीक है, तो ये क्या है, एक सिंगुलर है, यानी कि जब भी आप आई की बात करो यानी खुद की बात करो तो आप हमेशा वहाँ पे क्या यूज़ करोगे, was का इस्तेमाल करोगे। उसी तरह से जब सेकंड पर्सन की बात की जाए, सेकंड पर्सन कौन होते हैं? आप लोग होते हैं। ठीक है, आप होते हो। तो जब भी आप सेकंड पर्सन की बात करो you as a singular में, तो आप वहाँ पे क्या इस्तेमाल करोगे, were. ओके, जब हम थर्ड पर्सन की बात कर रहे हैं, जैसे he, she, name, it, like हम किसी के लिए बोलते हैं कि वो खुश था या वो खुश थी, या ये आ, सामान अच्छा था या राम अच्छा था, तो ये क्यों उनसे होते हैं? ये वैसे तो कह सकते हो ये प्रोनाउन होते हैं, बट प्रोनाउन यानी सब्जेक्ट। जब भी ये सब्जेक्ट्स आप कहीं भी किसी वर्ड के फर्स्ट पे देखते हो तो आप समझ जाना वहाँ पे आपको क्या इस्तेमाल करना है, was का इस्तेमाल करना है। ओके, अब आते हैं प्लुरल कौन होता है। प्लुरल आपको पता है एक से ज़्यादा की बात हो रही है, सिंगल मतलब हम अकेले, एक अकेले पर्सन की बात हो रही है, राइट। बट प्लुरल में क्या होता है कि आप वहाँ पे एक से ज़्यादा, more than one people, more than two peoples, more than three peoples की बात कर रहे होते हो, तो वहाँ पे आप क्या इस्तेमाल करते हो, were. लाइक we, जब भी आप वी को फाइंड करते हो, जैसे कि हम लोग खुश थे तो we were happy, तो हम वहाँ पे क्या इस्तेमाल करेंगे, we were. वैसे जब यू की बात कर रहे हो, तो जैसे आपने पढ़ा यहाँ पे यू, यू में हमने were इस्तेमाल किया, बट वहाँ पे मैंने एक पर्सन की बात की कि तुम खुश थे। अगर मैं यहाँ पे कहूँ कि आप लोग खुश थे तो you were happy, तो हम वहाँ पे क्या इस्तेमाल करेंगे, were ही इस्तेमाल करेंगे। दे, आप दे समझ सकते हो, वो लोगों की बात हो रही है, यहाँ पे एक पर्सन तो है नहीं, यहाँ पे प्लुरल यानी कि एक से ज़्यादा पर्सन की बात हो रही है, तो यहाँ पे भी हम क्या इस्तेमाल करेंगे, were इस्तेमाल करेंगे। ओके, सो आगे हम कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं विद the rule, कि रूल के साथ देखते हैं कि किस तरह से हम इसका यूज़ करते हैं। ओके, तो इसके वैसे तो थ्री टाइप्स के रूल पढ़ेंगे आज हम, simple, negative and interrogative. First rule is talking about subject plus was were plus complement. You can say in easy word object. Okay, आप इजी वर्ड में कह सकते हो ऑब्जेक्ट, अगर आपको कॉम्प्लीमेंट नहीं करना, बिकॉज बहुत से कम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं, बट आप इसका इस्तेमाल ऑब्जेक्ट के थ्रू भी कर सकते हो, हम इसे ऑब्जेक्ट भी कहते हैं। ओके, सो देखते हैं यहाँ पे फर्स्ट एग्जाम्पल क्या है कि राज एक डॉक्टर था। दैट मीन्स राज क्या हो गया हमारा, सब्जेक्ट हो गया। सो रूल के अकॉर्डिंग सब्जेक्ट, पहले हम सब्जेक्ट लगाएंगे, लाइक राज, राज एक डॉक्टर था। कितना डॉक्टर था? एक डॉक्टर था राज। तो राज के साथ, राज एक नाम है, एक नेम है राज, तो हम उसके साथ क्या यूज करेंगे? was. क्या यूज करेंगे? was. लाइक राज was, एक है तो ए, और किसकी बात हो रही है? डॉक्टर। क्या है वो? डॉक्टर। तो ये क्या है हमारा ऑब्जेक्ट यानी कॉम्प्लीमेंट। तो क्या हो गया? Doctor. Raj was a doctor. Raj क्या था? एक डॉक्टर था। सो सेकेंड एग्जाम्पल में पहुंचते हैं, तुम एक विद्यार्थी थे। यहाँ पे भी सिंगुलर है, बट यहाँ पे एक इंसान की बात हो रही है कि तुम एक विद्यार्थी थे। तो लाइक सब्जेक्ट क्या है मेरा? तुम। तुम क्या है? तुम है यानी यू। यहाँ पे एक की बात करें कि तुम एक विद्यार्थी थे, तो यानी सिंगुलर में क्या है, यू में क्या है, वर का इस्तेमाल करते हैं। जब भी यू आए आप वहाँ पे कभी भी, चाहे सिंगुलर हो चाहे प्लुरल हो, आप वहाँ पे वर का इस्तेमाल करोगे। Like you were, you were एक है, you were a student, student. Okay, third example है, वो मेरा दोस्त था। कौन मेरा दोस्त था? वह मेरा दोस्त था। वह की बात हो रही है, लड़के की बात हो रही है, लड़की की बात नहीं हो रही। अगर वो थी होती तो वहाँ पे लड़की की बात कर रहे होते हम, बट यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, वो मेरा दोस्त था। जब भी ही की बात हो तो वहाँ पे क्या इस्तेमाल होता है? was. तो फर्स्ट क्या है, सब्जेक्ट क्या है मेरा? ही। ही के बाद हमने रूल में क्या देखा कि was या were इस्तेमाल करना है। तो ही क्या है मेरा? सिंगुलर है, और ही किसकी बात हो रही है? लड़के की बात। तो इसके लड़-, इसमें क्या इस्तेमाल करेंगे? was. ही was मेरा दोस्त। किसका दोस्त? मेरा दोस्त। तो मेरा का क्या होता है? My friend. Okay, he was my friend. Second आते हैं नेगेटिव। नेगेटिव भी बहुत ईजी है, बट आपको इसमें बस नॉट का इस्तेमाल करना है। लाइक मैं जैसे रूल देखते हैं, subject plus was were plus not plus object. Okay, यानी कि was were के बाद आप क्या इस्तेमाल करोगे? बस नॉट इस्तेमाल करोगे। बहुत सिंपल है, देखते हैं कैसे। आई, आई सिंगुलर की बात हो रही है, आई के साथ हमने क्या पढ़ा कि आई के साथ हमेशा was आता है। सो आई रूल के हिसाब से was, I was, was के बाद क्या इस्तेमाल करेंगे? Not. I was not guilty. दोषी का मतलब गिल्टी।
Okay, I was not guilty. Next example देखते हैं, हम लोग बीमार नहीं थे। हम लोग की बात हो रही है, दैट मीन्स कि एक पर्सन की बात नहीं हो रही यहाँ पे, मोर देन टू थ्री में भी हो सकता है। तो हम टू थ्री पर्सन की बात करें तो हमेशा क्या आएगा, वी के साथ वर का इस्तेमाल होगा। लाइक सब्जेक्ट में बात करें तो हम लोग यानी वी, वी के साथ क्या इस्तेमाल होगा, क्योंकि एक से ज़्यादा है तो हम क्या इस्तेमाल करेंगे, वर। वी वर, हम लोग बीमार नहीं थे। क्या नहीं थे, बीमार नहीं थे। We were not, not ill. Okay, आप सिक भी इस्तेमाल कर सकते हो अगर आपका, आप चाहते हो तो, इसमें कोई गलत नहीं होगा आपका सेंटेंस। ओके, नेक्स्ट आते हैं, वे लोग पागल नहीं थे। वे लोग की बात हो रही है, यानी कि more than two, more than three में भी। ओके, सो दे के साथ हमेशा क्या आता है, वर। दे, दे वर क्या नहीं थे, पागल नहीं थे। We, way, they were not mad. Okay, full stop. I hope आपको ये कॉन्सेप्ट समझ आ रहा है। अगर आपको कॉन्सेप्ट समझ नहीं आता तो प्लीज़ आप कमेंट ज़रूर करना। नेक्स्ट आते हैं इंटेरोगेटिव। इंटेरोगेटिव का मतलब होता है जब आप किसी से क्वेश्चन पूछते हो, ठीक है, तो आप उस पे से क्या कहते हैं, उससे क्वेश्चन पूछते हो तो हम उसका इस्तेमाल वहाँ करते हैं। लाइक जो was were हम सब्जेक्ट के बाद इस्तेमाल कर रहे थे, यहाँ पे हम वो वही was were हम सब्जेक्ट से पहले इस्तेमाल करेंगे, बिकॉज हम उस टाइम पे हम किसी से पूछ रहे होते हैं कुछ, ठीक है। लाइक रूल देख सकते हो आप, was were plus subject plus object. Okay, so क्या वो ईमानदार थी, आपने किसी से पूछा कि क्या वो ईमानदार थी, आपको भी नहीं पता, तो यहाँ पे आप क्या इस्तेमाल करोगे, थी की बात हो रही है यहाँ पे, तो किसकी बात हो रही है, गर्ल्स की बात हो रही है, तो गर्ल्स में हमेशा क्या इस्तेमाल करते हैं, शी। तो was, was she, ईमानदार को क्या बोलते हैं, ऑनेस्ट, तो was she honest, honest, then question mark, because आपने क्वेश्चन पूछा है ये। क्या आप लोग दुश्मन थे, क्या आप लोग दुश्मन थे। सो, क्या आप लोग की बात हो रही है, यानी कि एक से ज़्यादा की बात हो रही है, यानी कि इसमें क्या इस्तेमाल करेंगे, were. So were, were, were you, were you enemy, okay, were, were you enemy, क्या रवि खिलाड़ी था, क्या रवि खिलाड़ी था, आप क्वेश्चन पूछ रहे हो, आपको भी नहीं पता कि रवि खिलाड़ी था कि क्या था, ठीक है। तो क्या रवि खिलाड़ी था, तो रवि क्या है, नेम है और ये सिंगुलर भी है, ठीक है, तो उसके साथ क्या इस्तेमाल करेंगे, was. Okay, so was Ravi player, Okay, I hope आपको ये कॉन्सेप्ट समझ आया होगा। अगर आपको कुछ भी इसमें से नहीं समझ आया तो प्लीज़ आप कमेंट ज़रूर करना कि आपको यहाँ क्या समझ नहीं आया। नेक्स्ट टाइम से मैं और ट्राई करूँगी कि आपको और अच्छे से मैं समझा सकूँ। नेक्स्ट वीडियो में हम हैज़ और हैव सीखेंगे कि हम हैव और हैज़ का इस्तेमाल कहाँ करेंगे और कैसे करेंगे।